घड़ी में देखा तो साढ़े ग्यारह बज रहे थे तो मुझे याद आया कि बेटा स्कूल गया था तो बोल करके गया था कि मम्मी कुछ मीठा बना करके रखना, क्योंकि उनको मीठा बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यही सोचते हुए आ गई किचन के अंदर कि ऐसा क्या बनाया जाए फटाफट से, क्योंकि वो एक बजे एग्ज़ाम दे करके स्कूल से आ जाएँगे। तो मैं चली आई किचन के अंदर और देखा कि गाजर पड़ी है, क्योंकि मैं कल मंडी से गाजर लेकर के आई थी और साथ में थोड़ा सा दूध भी रखा हुआ था। तो ऐसा कुछ बनाना था, गाजर का हलवा तो नहीं बना सकती थी क्योंकि गाजर का हलवा प्रॉपर अगर आप बनाते हैं तो उसके लिए कम से कम दो से तीन घंटा टाइम होना चाहिए, क्योंकि मैं एकदम पारंपरिक तरीके से बनाती हूँ तो उसे दो से तीन घंटा टाइम लगता तो मैंने कहा इतना टाइम तो नहीं है। तो यही सोचते हुए दो से तीन गाजर ले ली, मैंने कहा इसी का कुछ बनाया जाएगा। तो गाजर को पहले आप दोनों तरीके से अच्छी तरीके से काट लें, आगे पीछे के सिरों को काट लें और उसके बाद अब हम इसको छील करके और काम में लेंगे। तो मैंने इसको फटाफट से छील लिया है। यही सोचते हुए कि ज़्यादा लेट नहीं हो जाए, वो स्कूल से आया और उसको, उसका मन लायक कुछ मीठा खाने के लिए मिल जाए तो इससे अच्छा और क्या होगा। तो फटाफट से दोनों तीनों गाजर छील ली। तीन गाजर की मैं आज रेसिपी बनाऊँगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने गाजर को धो लिया है। आप जब भी गाजर को काम में ले तो आप धो करके काम में लें, क्योंकि पहले आप इसको छील लें, उसके बाद आप धोएँ और कम से कम दो से तीन पानी तक धोएँ, क्योंकि इसमें किरकिरी बहुत ज़्यादा आती है। तो इस तरीके से आप धोने में बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करें। अगर गाजर में किरकिरी रहेगी तो बिल्कुल अच्छा नहीं रहेगा। और उसके बाद मैंने इसको फटाफट से ग्रेट कर लिया है। तो मैंने ये तीनों गाजर को ग्रेट कर लिया है। अब क्या करेंगे कि अब मैंने फटाफट से फ्लेम ऑन कर ली है और मैंने इसके ऊपर चढ़ा दिया है एक मोटी तली का बर्तन, यानी कि मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। अगर आपके पास मोटे तली की कढ़ाई नहीं हो तो आप कोई और बर्तन भी ले सकते हैं, लेकिन स्टील का बर्तन नहीं ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उसके बाद मैंने दो चम्मच घी डाल करके और साथ में डाल दिए जो गाजर हमने ग्रेट करी थी, उस गाजर को मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब मैं कम से कम इसको चार से पाँच मिनट तक इसको चला लूँगी। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आप जब कुछ भी खाना बनाते हैं तो आपको इधर उधर नहीं होना होता है, यानी कि आप किचन छोड़ करके कहीं नहीं जाएँ तो खाना बहुत अच्छा बनेगा। और पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसके अंदर क्या करूँगी कि मैं इसके अंदर डाल दूँगी दूध। तो दूध मैंने ये करीबन आधा किलो दूध लिया है, क्योंकि मैंने ज़्यादा गाजर इस्तेमाल नहीं करी थी, मैंने दो से तीन गाजर ही इस्तेमाल करी है। तो मैंने आधा लीटर इसमें फुल क्रीम दूध डाल दिया है। दूध मेरे पहले से गर्म किया हुआ था, इसलिए उसके अंदर मलाई भी थी, आपने देखा होगा। तो मैंने इसके अंदर दूध डाल करके और इसको गर्म होने तक रख दिया है, यानी कि उबाल आने के लिए रख दिया है। और मैं आज इसके अंदर डालूँगी, ये मैंने ले लिया है कंडेंस्ड मिल्क, क्योंकि मेरे पास कंडेंस्ड मिल्क पड़ा हुआ था, तो मैं आज इसको डाल करके बनाऊँगी। आप एक बार इस चीज़ को डाल करके बनाएँ, ये बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। इसका टेस्ट एक बहुत ही क्रीमी टेस्ट आता है। अगर आप किसी भी मतलब किसी तरह की कोई स्वीट बना रही हो, बना रहे हो तो उसमें कंडेंस्ड मिल्क का अपना ही एक अलग फ्लेवर होता है। तो मैं आज इसी को डाल करके बनाऊँगी मीठे में। तो इस तरीके से मैं इसको बीच बीच में चला भी रही हूँ। तो आपको बिल्कुल बीच बीच में चलाते रहना, नहीं तो क्या होगा कि बहुत बार दूध और गाजर होने के कारण ये चिपक जाता है। तो मैंने फटाफट से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स काट लिए हैं। अगर आप चाहे तो इसको दो दो टुकड़ों में भी काट सकते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा बारीक बारीक काटूंगी, क्योंकि मुझे बारीक बारीक कटा हुआ ही ज़्यादा पसंद आता है और देखिए, इस तरीके से हमारा दूध भी थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लग गया है। अब हम करेंगे इसमें चीनी डालने की तैयारी। तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा चीनी की मात्रा कम रखूँगी क्योंकि हम इसके अंदर कंडेंस्ड मिल्क भी डालेंगे। तो अगर आप कंडेंस्ड मिल्क भी मीठा होता है और अगर चीनी ज़्यादा हो जाएगा तो फिर टेस्ट उतना अच्छा आता नहीं है। तो मैंने करीबन इसमें पचास ग्राम से भी कम चीनी ली है। मैंने अंदाजे से चीनी ली है। तो देखिए मैंने बिल्कुल थोड़ी सी चीनी डाली है और वो चीनी डालने के बाद हम इसको चला लेंगे। तो आप इसी तरीके से इसको कम से कम चीनी डालने के बाद पाँच मिनट तक चलाने, चलाएँ ताकि जो हमने चीनी डाली है वो अच्छी तरीके से घुल जाए। और उसके बाद अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे और साथ ही में मैं इसके अंदर डालूँगी आधा चम्मच इलायची का पाउडर। और इलायची का पाउडर डालने के बाद आप इसको इस तरीके से चला लें। तो आप देख रहे होंगे कि इसका कलर कितना अच्छा आया है और ये खाने में भी बहुत ही tasty लगेगी। और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है जो मैंने दो चम्मच कंडेंस्ड मिल्क लिया था, वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। तो अगर आपके पास ये हो तो बहुत अच्छा है और अगर आपके पास कंडेंस्ड मिल्क नहीं हो तो आप इसमें मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। मिल्क पाउडर भी डाल डाल करके बनाएँगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और कस्टर्ड पाउडर भी आप डाल करके बना सकते हैं। तो आपकी चॉइस है, आपको जो भी सूटेबल लगे आप वो चीज़ डाल सकते हैं। लेकिन मैंने तो आज ये डाल के इसको बनाया है और इसको डालने के बाद मैंने फटाफट से फ्लेम बंद कर दी है। और देखिए इस तरीके से मेरा तो ये बिल्कुल gajar ki kheer बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो मैंने इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और डाल करके सजावट कर दी है और ये देखिए बन करके हो गया है रेडी। और लगता है कि इनको खुशबू का पता चल गया था तो ये भी अपने स्कूल से आ गए हैं और बस ये आते ही सीधे किचन के अंदर आए हैं और देख रहे हैं कि मम्मी ने कुछ मीठा बना लिया है या नहीं। तो मैं तो चली अब इन लोगों को खिलाने के लिए। तो टेक केयर, बाय बाय।